अगर कोई आपको परेशान कर रहा है या आपकी कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है तो ऐसे में आप सीधे मुख्यमंत्री को ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं। सभी राज्यों में मुख्यमंत्री को कंप्लेन करने के लिए अलग अलग वेबसाइट्स हैं, लेकिन प्रोसेस सबका लगभग सेम ही है। सो आज के इस video में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि UP में मुख्यमंत्री को online complaint कैसे की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री को कंप्लेन करने के लिए आप सर्च करेंगे complaint to cm. इसके बाद आप लिखेंगे अपने राज्य का नाम। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा complaint to cm Uttrakhand, तो आप देखिए यहाँ पर Uttrakhand राज्य की वेबसाइट ओपन हो गई है और यहाँ शिकायत पर क्लिक करके हम एक कंप्लेन फाइल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ complaint to cm Maharashtra, तो आप देखेंगे कि Maharashtra राज्य की वेबसाइट यहाँ पर आ गई है और यहाँ पोस्ट ग्रीवेंस पर क्लिक करके यहाँ पर एक कंप्लेन फाइल की जा सकती है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ complaint to cm UP, तो आप देखेंगे कि UP राज्य की वेबसाइट आ चुकी है और यहाँ से हम उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री को कंप्लेन कर सकते हैं। शिकायत पंजीकरण पर क्लिक करके कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। शिकायत की स्थिति पर क्लिक करके कंप्लेंट का स्टेटस देख सकते हैं और यहां से एक रिमाइंडर भेज सकते हैं अगर फिक्स टाइम में हमारी कंप्लेंट पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। जिस बारे में भी हमने कंप्लेंट की है वो सॉल्व हो जाने के बाद यहां से आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। तो चलिए हम एक कंप्लेंट फाइल करेंगे जिसके लिए शिकायत पंजीकरण पर क्लिक करेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं कि आप किस बारे में कंप्लेंट फाइल नहीं कर सकते। वो मैटर्स जो आरटीआई के तहत आते हैं उनके बारे में आप यहां पर कंप्लेन नहीं कर सकते। ऐसे केसेस जिनका ट्रायल चल रहा है कोर्ट में, आप उनके बारे में यहां पर कंप्लेन नहीं कर सकते। अगर आपको कोई सुझाव देना है तो आप यहां पर कंप्लेन नहीं कर सकते। कंप्लेन में आप पैसे नहीं मांग सकते या फिर नौकरी नहीं मांग सकते। इसके अलावा आप यहाँ ट्रांसफर के लिए रिक्वेस्ट भी नहीं डाल सकते। तो यहाँ पर हम कंसेंट देंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डालना है या फिर ईमेल आईडी डालनी है। इसके बाद आपको ये कैप्चा फिल करना है और ओटीपी भेजे पर क्लिक करेंगे। अब हमारी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, वो ओटीपी हम यहाँ पर डालेंगे। इस तरह से आपके पास ओटीपी आ जाएगा। अगर आपने मोबाइल नंबर डाला है तो उस पर आएगा और अगर आपने ईमेल आईडी डाली है तो आपकी ईमेल आईडी पर भी ये ओटीपी आ जाएगा। आप यहाँ पर ये ओटीपी डालकर सबमिट करेंगे। इसके बाद आपके सामने फॉर्म आ जाएगा। अगर आपको कोई सामूहिक शिकायत करनी है, मतलब कि कई सारे लोगों को मिलकर के एक ही शिकायत करनी है, तो आप यहाँ सामूहिक पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आप सिंगल हैं शिकायत करने वाले तो यहाँ पर आप नाम डालेंगे, यहाँ पर फादर नेम डालेंगे, यहाँ पर जेंडर आप चूज कर लेंगे, एक मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो इमरजेंसी के लिए कोई दूसरा नंबर भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो अपना आधार कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं, वरना ये यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है। किस तरह की कंप्लेंट आप करना चाहते हैं, शिकायत है, मांग है या कोई सलाह देना चाहते हैं या फिर कुछ और है, वो आप यहाँ से चूज कर लेंगे शिकायत।
किस विभाग की आप शिकायत करना चाहते हैं, सभी विभाग के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। जैसे कि आप किसी डॉक्टर की, पुलिसकर्मी की, ग्राम प्रधान की, किसी की भी आप यहाँ पर कंप्लेंट कर सकते हैं, लेकिन आपको डिपार्टमेंट चूज करना होगा कि जिसकी आप कंप्लेंट कर रहे हैं वो किस डिपार्टमेंट के तहत आता है। जैसे कि प्रधान की अगर आप करेंगे तो वो पंचायती राज विभाग के अंडर आता है। यहाँ पर आप कैटेगरी चूज कर लेंगे, ग्राम सचिव, ग्राम पंचायत अधिकारी से जुड़ी हुई है, या फिर गांव में जो साफ सफाई करने वाले कर्मचारी है उनके बारे में आप कंप्लेन करना चाहते हैं। इसके अलावा पंचायत भवन निर्माण संबंधित है, मतलब मैं आपको दिखा रहा हूं कि इस तरह से कैटेगरी आती है जब आप एक डिपार्टमेंट यहां पर चूज कर लेते हैं। आपको बस यहां पर कैटेगरी चूज करनी है। इसके बाद यहां पर आपको डिटेल्स में लिख देना है कि क्या कंप्लेन आप करना चाहते हैं। यहां पर आप टाइप करेंगे। इस तरह से यहाँ पर आप टाइपिंग कर सकते हैं। अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है तो आप गूगल इनपुट टूल का भी सहारा ले सकते हैं, और अगर आप मोबाइल फ़ोन पर यूज़ कर रहे हैं तो मोबाइल फ़ोन में आप गूगल इनपुट कीबोर्ड डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और उसमें आप यहाँ पर टाइपिंग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको एक डेमो दिखाया है, आप यहाँ पर अपनी कंप्लेंट टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप चूज़ करेंगे किस एरिया की कंप्लेंट आप कर रहे हैं। इसमें आप ज़िला चूज़ कर लेंगे, यहाँ पर तहसील चूज़ करेंगे और यहाँ पर विकास खंड आप चूज़ कर लेंगे तहसील चूज़ करने के बाद, और यहाँ पर आप ग्राम पंचायत चूज़ कर लेंगे, यहाँ पर अपना गांव चूज़ कर लेंगे और यहाँ पर आप थाना चूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल देंगे। अगर आपका एड्रेस और ये एड्रेस दोनों सेम है तो जस्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ऊपर का एड्रेस ही यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। अगर आपने पहले कंप्लेंट की हुई है तो आप यहाँ पर टिक करेंगे और पहला कंप्लेंट नंबर आप पहली कंप्लेंट का यहाँ पर डालेंगे। उसके अलावा कोई और भी कंप्लेंट की है तो उसका नंबर यहाँ पर डालेंगे, लेकिन हमने पहले कोई कंप्लेंट नहीं की तो हम इसको अनचेक कर देंगे। इसके बाद अगर आप प्रूफ के लिए कुछ और अपलोड यहाँ पर करना चाहते हैं या आपने कंप्लेंट लिख करके रखी हुई है तो आप उसको भी स्कैन करके यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, जिसका फॉर्मेट पीडीएफ, जेपीजी, जेपीईजी या फिर पीएनजी होना चाहिए और फाइल का साइज मैक्सिमम 500 केबी तक ही होना चाहिए। इसके बाद आप यहाँ सुरक्षित करें पर क्लिक करेंगे। आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी कि आपकी कंप्लेंट रजिस्टर हो चुकी है और एक कंप्लेंट नंबर यहाँ पर दे दिया गया है, ये आपको सेव करके रखना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके करेंगे। इसके बाद आपको वेट करना है 15 से 30 दिनों का और किसी भी टाइम आप यहाँ शिकायत की स्थिति पर क्लिक करके अपनी कंप्लेंट का स्टेटस चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर शिकायत संख्या डालेंगे, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर ये कैप्चा फिल करेंगे। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपकी कंप्लेंट का स्टेटस क्या है। यहाँ प्रिंट करे पर क्लिक करके आप इसके स्टेटस को प्रिंट भी कर सकते हैं कहीं दिखाने के लिए। अगर एक महीना गुजर गया और आपकी कंप्लेंट पर कोई एक्शन नहीं लिया गया तो आप यहाँ से रिमाइंडर सेंड कर सकते हैं। आप यहाँ पर अपना कंप्लेंट नंबर डालेंगे और खोजे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि आपकी कंप्लेंट अभी अंडर प्रोसेस है।
तो यहाँ पर आपकी कंप्लेंट नंबर आ जाएगा, आप उस पर क्लिक करके एक रिमाइंडर सेंड कर सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारी कंप्लेंट सेंड की जाती है तो हो सकता है कि अधिकारियों के सामने आपकी कंप्लेंट ना आए, तो आप रिमाइंडर भेज करके दोबारा से उनके सामने उसको ला सकते हैं। सो आई होप कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे comment करके पूछ सकते हैं।